सुप्रीम कोर्ट में सोमवार को देश भर में आरोपियों के खिलाफ bulldozer एक्शन पर सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर कोई सिर्फ आरोपी है तो प्रॉपर्टी गिराने पर कोई मतलब नहीं होता है। जस्टिस विश्वनाथन और जस्टिस बी आर गवई की बेंच ने कहा, अगर कोई दोषी भी हो तब भी ऐसी कार्रवाई नहीं की जा सकती है। सुप्रीम कोर्ट जमीयत उलमा ए हिंद की याचिका पर सुनवाई कर रही है और इसमें आरोप लगाया गया कि बीजेपी शासित राज्यों में मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है और bulldozer एक्शन लिया जा रहा है। अब इस केस की सुनवाई 17 सितंबर को होगी दोबारा से। कोर्ट ने कहा, हम यहां अवैध अतिक्रमण के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, इस मामले से जुड़ी पार्टियां सुझाव दें, हम पूरे देश के लिए गाइडलाइन जारी कर सकते हैं। किसी का बेटा आरोपी हो सकता है, लेकिन इस आधार पर पिता का घर गिरा देना ये कार्रवाई का सही तरीका नहीं है। इस टिप्पणी के बाद केंद्र सरकार की ओर से कहा गया कि किसी भी आरोपी की प्रॉपर्टी इसीलिए नहीं गिराई जा रही है क्योंकि वो उस अपराध किया है उसने। आरोपी के अवैध कब्जे पर म्युनिसिपल, अ, के तहत एक्शन लिया जा रहा है और एक्ट के तहत एक्शन लिया जा रहा है। ये भी जानना बहुत जरूरी है कि आखिर कब से इस एक्शन की शुरुआत हुई थी, bulldozer एक्शन की शुरुआत आखिर कब से हुई थी। तो 90 की दशक, दशक से शुरू हुआ बुलडोजर का ये एक्शन अब तक चला आ रहा है। उस समय बुलडोजर विकास का प्रतीक था। पूर्व सीएम बाबूलाल गौर ने पटवा सरकार में नगरीय प्रशासन मंत्री रहते हुए अतिक्रमण हटाने के लिए बुलडोजर का इस्तेमाल किया था। मकसद राजधानी भोपाल की सड़कों को चौड़ा करना था। इसके बाद उन्हें बुलडोजर मंत्री कहा जाने लगा। एमपी में 2 साल में आप यकीन नहीं मानेंगे 12,000 से भी ज्यादा बुलडोजर का एक्शन लिया जा चुका, जिसका ट्रायल कमलनाथ ने किया और शिवराज ने स्पीड दी और अब तक मोहन यादव यही करते आ रहे हैं। 2017 में मुख्यमंत्री yogi adityanath ने बुलडोजर को कानून व्यवस्था से जोड़ दिया। यूपी में अपराधियों के घरों पर बुलडोजर चलाने की कार्रवाई शुरू हुई। इसके बाद यूपी के इस मॉडल को 2018 में Madhya Pradesh की कमलनाथ सरकार ने अपनाया। 3 राज्य ऐसे हैं जहां पिछले 3 महीने में बुलडोजर के एक्शन हुए। अगस्त 2024 की अगर बात करें तो Madhya Pradesh का हाल ही में छतरपुर में जो पथराव थाने पर हुआ, इस पूरे मामले में जो आरोपी है उसकी कोठी पर बुलडोजर चला दिया गया। 24 घंटे के भीतर सरकार ने यहां 20,000 स्क्वायर फीट में बनी 20 करोड़ कीमत की 3 मंजिला हवेली जमींदोज कर दी। जब उनकी हवेली गिराई जा रही थी तब भी उनके परिवार का कोई सदस्य यहां पर मौजूद नहीं था। एफआईआर के मुताबिक चारों भाइयों ने भीड़ को पुलिस पर हमला करने के लिए उकसाया था।
बात करेंगे राजस्थान की भी। अगस्त में ही राजस्थान के उदयपुर में दो बच्चों में चाकूबाजी के बाद आरोपी के घर पर बुलडोजर चला। उदयपुर के एक सरकारी स्कूल में दसवीं में पढ़ने वाले एक बच्चे ने दूसरे को चाकू मारकर घायल कर दिया था। इसके बाद पूरे शहर में आगजनी और हिंसक प्रदर्शन देखने को मिला। 17 अगस्त को आरोपी छात्र के घर पर bulldozer एक्शन हुआ था। इससे पहले सरकार के निर्देश पर वन विभाग ने आरोपी के पिता सलीम शेख को अवैध बस्ती में बने मकान को भी खाली करने का नोटिस दिया था। बात जून की भी करेंगे, जब उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद और बलिया में दो आरोपियों की छह संपत्तियां तोड़ी गईं। मुरादाबाद में विवाहिता के अपहरण की कोशिश करने के वाले के घर पर बुलडोजर चला था। आरोपी ने अपहरण का विरोध कर रहे महिला के मां बाप और भाई को गोली मार दी थी। वहीं बरेली में रोटी के विवाद में युवक की पीट पीट कर हत्या करने वाले होटल मालिक जीशान का होटल भी जमींदोज किया गया। साथ ही 26 जून को बर्थडे था सनी का। सनी ने एक होटल में जीशान को कुछ रोटियों का ऑर्डर दिया था। जीशान ने सिर्फ 50 रोटियां दी थी और 100 रोटी मना कर दी थी। विवाद इतना ज्यादा बढ़ गया कि जीशान अपने साथियों के साथ मिलकर सनी की पीट पीट कर हत्या तक कर दी। तो ये वो कई अहम मामले हैं, बड़े मामले हैं, जिनके बाद बुलडोजर का एक्शन अपराधियों पर देखने को मिला। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इस मामले में सुनवाई की गई और ये कहा गया कि मेहनत से और खून पसीने की मेहनत से अगर एक पिता घर बनाता है और अगर उसका बेटा या बेटी कोई भी हो या उसके परिवार का कोई भी सदस्य किसी भी तरह के अपराध में शामिल होता है तो ये सही नहीं है कि पिता की मेहनत से बनाए गए घर को तोड़ दिया जाए। इसमें अपराधी को सजा देने की बात की गई है। हालांकि अब केंद्र सरकार की तरफ से ये जरूर कहा जा रहा है कि अपराधियों का घर न केवल इस बात के लिए तोड़ा जा रहा है क्योंकि उन्होंने अपराध किया, बल्कि इसीलिए भी क्योंकि म्युनिसिपल एक्ट के तहत जो घर नहीं बने हैं, जिनके मैप सही नहीं है या जिसने नियम कानून को ताक पर रखकर घर बनाए हैं, उनके घरों पर एक्शन लिया गया है। हालांकि ये बहुत बड़ी बात है कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से bulldozer एक्शन को लेकर इतनी बड़ी बात की गई। अब 17 सितंबर का इंतजार करना है क्योंकि एक बार फिर से इस पूरे मामले में 17 सितंबर को सुनवाई होगी।